Split cells, split cell का मतलब जिन सेल्स को हमने मर्ज किया हुआ है उन सेल्स को अनमर्ज करने के लिए हम split सेल का यूज़ कर सकते हैं। split सेल्स का मतलब किसी सेल को अलग-अलग सेल्स में डिवाइड करना। तो जैसे split सेल पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने एक डायलॉग बॉक्स आएगा split सेल्स, और इसमें हमसे पूछेगा नंबर ऑफ कॉलम, मतलब कि इस सेल में कितने कॉलम होना चाहिए, और नंबर ऑफ रोज, मतलब इस रो में कितने रो हमें चाहिए। टोटल मार्क्स एक ही कॉलम है, मतलब हमें एक ही कॉलम चाहिए, तो एक कर लेते हैं। नंबर ऑफ रोज, यहाँ पर कितनी रोज के सेल्स को हमने जोड़ा था, एक, दो, तीन और चार, मतलब ये कि चार रोज के सेल्स को हमने जोड़ा था। तो हमने रो सेलेक्ट किया चार और ओके। तो split सेल्स से एक सेल के चार टुकड़े हो गए हैं, ठीक है। या फिर हम कहीं किसी एक सेल में क्लिक करेंगे और split सेल पर क्लिक कर देंगे। इस सेल में हमें कितने कॉलम और कितने रो चाहिए हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मुझे कॉलम चाहिए इसमें दो और रो चाहिए तीन, तो मैंने जैसे ही ओके किया तो इस सेल में दो कॉलम और तीन रो इंसर्ट हो चुकी है। अब split table मतलब टेबल को डिवाइड करना। split सेल्स से हमने सेल को डिवाइड किया था और split table से हम टेबल को डिवाइड कर देंगे। नेहा वाले रो में हमने क्लिक किया और split table पर क्लिक कर दिया, तो देखिए दो भागों में ये टेबल टूट गई है। एक टेबल को मैं उठाकर नीचे करता हूँ तब आपको समझ में आएगा। ये देखिए, तो नेहा पर हमने कर्सर रखा था तो नेहा के पहले वाले सारे एंट्रीज ऊपर की टेबल में रह गई है और नेहा के बाद वाली सारी एंट्रीज नए टेबल में आ चुकी हैं। ठीक है, एक बार फिर से करते हैं। मैंने शिवानी वाले रो में क्लिक किया, split table, तो दो टेबल हो चुकी है। अब एक टेबल को उठाकर हम नीचे रख लेते हैं। तो देखिए नेहा एक टेबल में हो गई है और बाकी की उसके बाद वाली एंट्रीज अगले टेबल में आ चुकी है। स्प्लिट सेल्स का मतलब सेल को डिवाइड करना और split table का मतलब टेबल को डिवाइड कर देना।
वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल को एक्टिव कर लीजिएगा ताकि आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन भी आपको सही समय पर मिल जाए। धन्यवाद।